Good evening students. Welcome to another session of our online classes. हम इंग्लिश ग्रामर का पोर्शन टेंसेस कर रहे थे और कल जो हमने टेंस किया था वो था फ्यूचर परफेक्ट। कल जो हमने टेंस किया था वो कौन सा था? Future Perfect. Perfect, ठीक है। और उसमें हमने सेंटेंसेस किए थे like he will have gone to school, ठीक है, वो स्कूल जा चुका होगा। ये हमने कल किया था। उसमें फ्यूचर परफेक्ट में हमने टेंसेस किए, सेंटेंस किए थे कि वो, वो जा, वो चुका होगा, चुकी होगी, चुके होंगे, ऐसे, ऐसे सेंटेंसेस किए थे, ठीक है। आज जो हम करने वाले हैं वो हमारे टेंसेस पार्ट का सबसे लास्ट टाइप ऑफ टेंस है और वो है Future Perfect Continuous. Yes, continuous, ठीक है। जिस तरह प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस किया हमने, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस किया, उसी तरीके से अब हमारे पास क्या है, Future Perfect Continuous, ठीक है। इसमें हम सेंटेंस करेंगे कि वो सुबह से स्कूल जा चुका होगा या वो दो घंटे से स्कूल, अ, जा चुका होगा, ठीक है। इसी तरीके से हम करेंगे, ठीक है। हाँ, सॉरी, जा चुका होगा नहीं, वो दो घंटे से स्कूल जा रहा होगा या वो सुबह से स्कूल जा रहा होगा, ऐसे सेंटेंसेस हम करेंगे, ठीक है। लेकिन इस पे हमने, अ, जो है एक चीज़ आपको नोट करनी है कि, अ, जो भी हम इंग्लिश, उम, स्पीकिंग करते हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि हम उसको जो है वो उर्दू में ट्रांसलेट करें। उर्दू में ट्रांसलेट कर, हम इसलिए करते हैं, अब कई बार क्या होता है कि उसमें हमें मिस्टेक भी हो जाती है, ठीक है। जैसे कि अभी मैंने, अ, जा चुका होगा बोल दिया, क्योंकि, अ, बेसिकली इंग्लिश जो है एक लैंग्वेज है और हमें उसी लैंग्वेज में सोचना और बोलना है, हर चीज़ ट्रांसलेट नहीं होती है, ठीक है। मतलब आपको ऐसा नहीं करना है कि पहले दिमाग में आप क्या करोगे कि उर्दू का कोई सेंटेंस बनाओगे कि हाँ मैंने ये बोलना है, फिर आप उसको इंग्लिश में ट्रांसलेट करोगे, चेंज करोगे, ठीक है, ऐसा नहीं करना है। तो हमने ये कोशिश करनी है कि हमने सोचना भी इंग्लिश में है। सबसे अच्छा तरीका इंग्लिश जल्दी सीखने का यही है कि आप ट्राई करो to think in English, to think in that language that you want to know, that you want to learn, okay. तो हम इसमें हम सेंटेंसेस करेंगे जैसे he will have been going to school since morning. He will have been going to school since morning. वो सुबह से स्कूल जा रहा होगा। हम्म, वो सुबह से स्कूल जा रहा होगा। He will have been going to school since morning.
अच्छा उसके बाद और कुछ सेंटेंस हम कर सकते हैं, जैसे they will have been watching a movie for two hours. वो दो घंटे से मूवी या फ़िल्म देख रहे होंगे। हाँ तो वो दो घंटे से मूवी देख रहे होंगे, ठीक है? तो इस तरीके से हम सेंटेंसेस करेंगे इसमें, ठीक है? Future Perfect Continuous में। तो सबसे पहले हम सिंपल ले लेते हैं कौन सा, यही he will have का। इसको हम डिलीट कर देते हैं जो हमने दूसरा लिखा है। सबसे पहले उसी को ले लेते हैं एज एफर्मेटिव सेंटेंस और फिर हम उसको चेंज करेंगे इन अदर सेंटेंसेस ऑल्सो। इसको हम एफर्मेटिव सेंटेंस, ठीक है, ये ले लेते हैं। He, he will have been going to school since morning, ठीक है, he will have been going to school since morning, ये हमारे पास आ गया एफर्मेटिव सेंटेंस। हाँ, उससे पहले जो हम भूल गए वो ये है कि इसका हम पहले क्या कर लेते हैं, इसका फॉर्मूला कर लेते हैं कि इस टेंस का क्या फॉर्मूला बनेगा। यहाँ पे देखो ही क्या है, सब्जेक्ट, फिर विल का इस्तेमाल, फिर हैव का, फिर बीन का, फिर form one, first form of the verb का इस्तेमाल हो गया, फिर I N G का इस्तेमाल हो गया, फिर सिंस का इस्तेमाल हो गया, और उससे पहले ऑब्जेक्ट का, ठीक है। तो फॉर्मूला क्या बनेगा, subject plus will have plus been plus first form of the verb, verb one लिखूँगा मैं इसको, plus I N G plus, sorry I N G capital हो गया, I N G plus object और फिर प्लस सिंस या फिर फॉर, सिंस और फॉर में से कोई एक चीज़ इस्तेमाल करनी है, ठीक है। ये हो गया हमारे पास क्या फॉर्मूला, किसका, Future Perfect Continuous का। ये, ये, ये हमारे पास फॉर्मूला हो गया Future Perfect Continuous का, subject plus will have plus been plus verb की first form plus I N G plus object plus since और फॉर, सिंस और फॉर में से कोई एक चीज़ इस्तेमाल करनी है, ठीक है। अच्छा, तो अब जिन लोगों को ये नहीं पता कि सिंस और फॉर इस्तेमाल कैसे करते हैं तो कहाँ करना होता है, तो उनके लिए सिंस मैंने आपको बताया था, सिंस का इस्तेमाल किया जाता है सिंस का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? जहाँ पे नेम ऑफ टाइम हो, ठीक है, यानी वक्त का नाम हो जहाँ पे। For example morning, for example Sunday, for example January, January, for example 2020, for example, uh, nineteen nineties, ठीक है। तो मॉर्निंग क्या हो गया, या फॉर एग्जांपल किसी का अगर है, आ, किसी, उम, घंटे का, ओवर का या मिनट का, जैसे फॉर एग्जांपल 2 पी एम, ठीक है। यहाँ पे आप देखो कि मॉर्निंग किसका नाम है, मॉर्निंग एक वक्त का नाम है, सुबह का, यानी सुबह के वक्त का नाम। संडे भी वक्त का नाम है, कैसे कि ये दिन का नाम है। तो दिन कैसे बनता है, पहले सेकंड्स आते हैं, सेकंड से मिनट्स बनते हैं, मिनट्स से फिर, अ, ओवर्स बनते हैं, घंटे, फिर उसके बाद दिन बनता है, फिर उससे वीक बनता है यानी हफ्ता, फिर उससे मंथ बनता है। तो संडे आ गया क्या, डे, दिन आ गया। जनवरी क्या आ गया, मंथ। 2020 हमारे पास क्या आ गया, ईयर, ईयर का नाम है। नाइनटीन नाइन्टीज़ ये डेकेड का नाम है, दहाई का नाम है, और 2 पी एम घंटे का नाम है, ठीक है, ओवर का नाम है। तो जब नेम ऑफ टाइम हमने लिखना है सेंटेंस में या बोलना है, तो तब हमने सिंस का इस्तेमाल करना है, ठीक है। अच्छा, ये समझ आ गया। अब हम करते हैं फॉर के लिए, ठीक है। फॉर, फॉर में क्या इस्तेमाल करेंगे फॉर के लिए? फॉर कहाँ इस्तेमाल होता है, जहाँ पे क्वांटिटी, क्वांटिटी ऑफ टाइम दिया हो। क्वांटिटी ऑफ टाइम यानी मिकदार, कितनी अमाउंट है। फॉर एग्जांपल जैसे कि, आ, वन डे, या इसको इंग्लिश में लिख लेते हैं, आ, one day, two weeks. One day से पहले हम पहले ओवर ले लेते हैं, ठीक है, पहले ओवर ले लेते हैं, पहले हम, आ, ले लेते हैं सेकंड्स ले लेते हैं, जैसे, आ, 3 सेकंड्स, ठीक है, उसके बाद 10 मिनट्स, उसके बाद 5 आवर्स, उसके बाद 1 डे आ गया, ठीक है, फिर 2 वीक्स आ गया, फिर आ गया 8 मंथ्स, ठीक है, फिर आ गया 11 ईयर्स, ठीक है, फिर आ गया 1 डिकेड एक दिहाई, फिर आ गया वन सेंचुरी, ठीक है, वन सेंचुरी सौ साल, ठीक है। तो इसमें आपने देखा कि इसमें क्वांटिटी है, सेकंड्स कितने हैं जी, तीन है, मिनट्स कितने हैं, दस हैं, आवर्स कितने हैं, फाइव हैं, डे कितना है, दिन कितना है, एक, वीक्स कितने हैं, दो, मंथ्स कितने हैं, एट, ईयर्स कितने हैं, इलेवन, डेकेड कितना है, दिहाई कितना है, एक, और सेंचुरी कितनी है, एक। तो इसमें सब में क्वांटिटी है ना, तो इसलिए यहाँ पे इस्तेमाल होगा फॉर, ठीक है। तो पहले हम कर लेते हैं ये सिंस वाला सेंटेंस, फिर उसके बाद हम फॉर वाला करेंगे। तो हम कर रहे थे सेंटेंस कौन सा, हाँ, he will have been going to school since morning, वो सुबह से स्कूल जा रहा होगा, ठीक है। अब इसका हम करेंगे negative sentence, negative sentence, negative sentence क्या बनेगा, बड़ा ही आसान है आपके लिए अब, क्योंकि आप, आप कितनी देर से हम प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो he will not have been going to school since morning. तो क्या मतलब हो गया इसका कि वो सुबह से स्कूल नहीं जा रहा होगा। वो सुबह से स्कूल नहीं जा रहा होगा, ठीक है, वो सुबह से स्कूल नहीं जा रहा होगा। अब आ जाएगा हमारे पास इंटेरोगेटिव, ठीक है। इंटेरोगेटिव सेंटेंस में क्या होता है, सवाल पूछा जाता है, इंटेरोगेटिव सेंटेंस, ठीक है, सवाल पूछा जाएगा। सवाल जो है हम हेल्पिंग वर्ब से पूछते हैं, और यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब कौन सी है, विल, ठीक है। तो क्या आ जाएगा, will he have been going to school since morning, question mark, क्या वो सुबह से स्कूल जा रहा होगा, ठीक है, क्या वो, क्या वो सुबह सुबह से स्कूल जा रहा होगा? क्वेश्चन मार्क ठीक है, अब आ जाएगा हमारे पास कौन सा? नेगेटिव इंटेरोगेटिव नेगेटिव इंटेरोगेटिव ठीक है? नेगेटिव इंटेरोगेटिव सेंटेंस में क्या होता है कि इसमें आ, इसमें सवाल और इनकार दोनों होते हैं ठीक है? तो सवाल हम will say बनाते हैं तो will say ही लिखेंगे हम ठीक है? Will he not have been going to school since morning question mark ठीक है? क्या वो सुबह से स्कूल नहीं जा रहा होगा? क्या वो सुबह से स्कूल नहीं जा रहा होगा? क्वेश्चन मार्क ठीक है? और फिर लास्ट वाला हमारे पास आ जाएगा W H W H family sentence ठीक है? इसमें हम इस्तेमाल कर सकते हैं आ, मतलब words like why how when where what which ठीक है? इसलिए इसको कहा जाता है W oblique W oblique H family sentences ठीक है? हम वाई का इस्तेमाल करेंगे। वाई साथ में हम लगाएँगे helping verb will why will he have been going to school since morning question mark यानी वो सुबह से स्कूल क्यों जा रहा होगा? वो सुबह से स्कूल क्यों जा रहा होगा? क्वेश्चन मार्क ठीक है? तो इस तरीके से ये हमने सेंटेंस कर लिया सिंस वाला, ठीक है? विद मीनिंग भी, ठीक है? ये आपको समझ आ गया? ये आ गया आपका पहला Future Perfect Continuous का पहला आ गया affirmative sentence, he will have been going to school since morning. फिर आ जाएगा he will not have been going to school since morning. फिर तीसरा आ जाएगा will he have been going to school since morning. फिर चौथा आ जाएगा will he not have been going to school since morning. और फिर लास्ट आ जाएगा why will he have been going to school since morning. ठीक है, तो अब हम नेक्स्ट करते हैं फॉर वाला, इसको हम डिलीट कर लेते हैं। I hope आपको समझ आ गया होगा अच्छे से। तो इसी तरीके से आपने सारे सेंटेंसेस करने हैं, इसमें मुझे लगता है कुछ भी मुश्किल आपको नहीं पेश आएगी। बस आपको ये करना है कि आपको उसकी प्रैक्टिस करनी है और कोशिश ये करनी है आपने कि अलग-अलग फॉर्म्स ऑफ वर्ब जो हैं आपने इस्तेमाल करनी है। सॉरी, फॉर्म्स ऑफ वर्ब नहीं, अलग-अलग वर्ब्स। फॉर्म तो इसमें वही रहेगी फर्स्ट, मतलब इसमें अलग-अलग वर्ब का इस्तेमाल करो। जैसे मैंने यहाँ पे गोइंग का लिखा है कि गोइंग टू स्कूल, आप इसकी जगह राइटिंग अ लेटर, ठीक है, या वॉचिंग या स्लीपिंग, कोई भी वर्ब का इस्तेमाल कर सकते हो। ठीक है, अब हम करते हैं इसका फॉर वाला करते हैं। ठीक है, तो इसमें हम ले लेते हैं किसी का नाम ले लेते हैं, जैसे अहमद का नाम लेते हैं तो अहमद, ये अब मैं इसको एफर्मेटिव सेंटेंस लिखा हुआ है तो इसके बाद आगे वाले जो होंगे वो मैं शॉर्ट में लिखूंगा। ठीक है, Ahmed will have been cooking food for two hours. ठीक है, Ahmed will have been cooking food for two hours. Ahmed दो घंटे से खाना पका रहा होगा। ठीक है, अब इसका नेगेटिव आ जाएगा। नेगेटिव क्या बनाएंगे, नॉट का इस्तेमाल करेंगे। Ahmed will not have been going to school, sorry going नहीं, गलत लिख दिया मैंने। Ahmed will not have been cooking food for two hours. क्या मतलब है इसका कि अहमद दो घंटे से खाना नहीं पका रहा होगा। इंटेरोगेटिव, इंटेरोगेटिव में क्या आएगा, will, will का इस्तेमाल करेंगे। Will Ahmed, will Ahmed have been cooking food for two hours question mark. क्या अहमद दो घंटे से खाना पका रहा होगा। फिर आ जाएगा नेगेटिव इंटेरोगेटिव हमारे पास। नेगेटिव, नेगेटिव इंटेरोगेटिव में क्या होता है, सवाल और इनकार दोनों होते हैं। तो क्या आ जाएगा, will Ahmed not have been cooking food for two hours question mark क्या अहमद दो घंटे से खाना नहीं पका रहा होगा? और फिर आ जाएगा डब्ल्यू एच डब्ल्यू एच में क्या आ जाएगा? कि how will Ahmad have been cooking food for two hours ठीक है? यानी अहमद दो घंटे से खाना कैसे पका रहा होगा, ठीक है? तो इसको देख लेते हैं दोबारा एफर्मेटिव सेंटेंस आ जाएगा, Ahmad will have been cooking food for two hours negative आ जाएगा, Ahmad will not have been cooking food for two hours will और इंटेरोगेटिव आ जाएगा will Ahmad have been cooking food for two hours और फिर नेगेटिव इंटेरोगेटिव आ जाएगा will Ahmad not have been cooking food for two hours और फिर डब्ल्यू एच में आ जाएगा how will Ahmad have been cooking food for two hours ठीक है? तो I hope आपको ये समझ आ गया होगा। ये हमारा लास्ट जो है वो टेंस था लास्ट टाइप ऑफ़ टेंस था, और आज हमारे जो टेंसेज हैं वो कंप्लीट हो चुके हैं for both the classes eleventh and twelfth और जिसने जो है वो नहीं ये क्लासेस जो हैं वो देखी हैं और ज्वाइन नहीं किया है तो वो हमारे चैनल पे, जो मेरा चैनल है उस पर आके जो है ये सारी वीडियो देख सकते हैं। मैंने सब जो जितने भी टेंसेस हैं और जितनी भी टाइप्स हैं उन सब की अलग अलग वीडियो बनाई है, शॉर्ट शॉर्ट वीडियोस, ताकि आपको आसानी हो उसमें। तो I hope कि आप सब जो है उसको देखोगे और ख़ास करके जिनको थोड़ी सी प्रॉब्लम है टेंसेस में शुरू से कहीं से, उनके लिए मैं सजेस्ट करूँगा कि वीडियो अच्छे से देखें और साथ में इसको जो है वो प्रैक्टिस करते रहें। और इसका आने वाले दिनों में जो है हम एक टेस्ट भी लेंगे पूरे टेंसेस का, ताकि हम चेक कर सकें कि आप लोगों ने कितना सीखा और ताकि फीडबैक हमें मिल सके। तो साथ ही साथ आपको ये करना है कि इसका होमवर्क जो है वो जितना भी पेंडिंग है और जितना भी है उन सबको जो है वो ग्रुप में शेयर करना है और with roll number and class जो है आप शेयर करना है, ठीक है? क्योंकि काफ़ी सारे बच्चे होमवर्क नहीं भेज रहे हैं तो इसलिए सबको आप अपने क्या करना है, आप नोटबुक के ऊपर अपना रोल नंबर लिख के भेजना है, ठीक है? Class and roll number, okay? Only class and roll number, ठीक है? तो आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।